आपका दूसरा सवाल बड़ा जन्यून है कि ये सारे जो रिजल्ट आए आपके हिमांचल में गुजरात वगरह में और दिल्ली के MCD का भीलू इससे क्या चीज़े कंक्लूड की जा सकती है बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत वाइड लेबल पे जनता को जनारदन बोला जा जनता इतनी बुद्धिमान है जनता या भगवान बोलिए जिसको जो मिलना चाहिए जो जितना योग्या है उसी को मिलेगा अब सबसे पहले मैं आपको बताता हूं जनता यानी जनारदन ने दिल्ली MCD एलेक्शन में क्या किया केजरिवाल जी आपका निसान जहाडू है ल उसने लगातार अपनी उमर को खपाया है और ग्राउंड लेबल पर काम किया है न कि उयु व्यार्क टाइम्स में एड़टीजमेंट दे के हमने विकास किया है गुजरात की जनता ने एक बहुत जबर्दस्त चोट किया हुआ है एक आइडिवाल जिर्वी जनता ने यह बत लालच दे करके तुम भारत की पॉलिटिक्स को बदलने की कोशिश मत करो साफ कर दिया केजरीवाल जी की जितनी आइडियोलोजी थी खली टाइम यह सब और फ्री बीज लालच दे करके पांच रुपए पे आप बेचने के लिए चल रहे हैं एक तरफ तो केजरीवाल बोलते की एक गुजराती है अडानी वह पूरा देश खरीदे जा रहा है और आप वहां जाके पांच रुपए का फ्री बीज दे करके टिकट खरीदने की कोसिस कर रहे हैं इसके साथ साथ गुजरात की जंता ने यह भी बताया कि केजरीवाल जी आप MCD के लिए इलिजबिल हैं प केजरीवाल जी आप प्रधान मंत्री के जूते में अपना पैर डाल करके यह प्रोजेक्ट मत करो कि भारत के अगले प्रधान मंत्री हम है हम देश को सुधा रहेंगे अच्छा यहां पर मेरा एक काउंटर है आपने कहा कि अर्विन केजरीवाल से कंपारिजन पहली बात त इसलिए दे दिया था कि पंजाब में देखे एक तो बीजेपी लड़ी नहीं थी पहली चीज वहां पर उनका कोई उफर्ट नहीं था और उसके बात कॉंग्रेस वहां पर टूट चुकी थी उनके जो भूत पूरु मुक्यमंत्री थे तो अपोजीशन ही नहीं था वहां य जो खरा है जो परखा हुआ हम उसको चुनेंगे हिमांचल मैं हिमांचल का बताता हूं हिमांचल के लिए एक सीधे सब्दों में बोला जाए इस्पेसली बीजेपी के लिए मैसेज है कि साओधानी हटी दुरगटना घटी अगर आप यह सोचते हैं कि हाँ जी एक आदमी है प्रधान मंत्री है और नीचे के लोग वहां पे एकदम लापरवाह हो जाएं तो यह चीज हिमांचल से उससे वहां पे जाकर के यह कंक्लूजन निकलता है कि कोई भी एलेक्शन हो नीचे से लेकर उपर तक सबको लगना पड़ेगा सबको लगना पड़ेगा